Guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमारी solidity प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, जो कि ये फंक्शंस। तो इस वीडियो में हम लोग क्या क्या देखेंगे, पहली चीज़ तो हम लोग ये देखेंगे कि फंक्शंस कैसे वर्क करते हैं हमारी solidity में। दूसरी चीज़, फंक्शंस को किस तरह से क्रिएट किया जाता है, क्या सिंटेक्सेस होते हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं। और तीसरी चीज़ कि फंक्शंस को बनाते टाइम हमें क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। तो आइए चलते हैं अपनी रिमिक्स आईडी पे और प्रैक्टिकल करके देखते हैं और समझते हैं फंक्शंस को, specially setters and getters function को। ठीक है, तो हम लोग आ गए हैं अपनी रिमिक्स आईडी पे। अब हम लोग फंक्शंस को समझने के लिए पहले क्या करेंगे, सिंपली एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे और लेट्स से उसका नाम हम लोग रखेंगे age is equal to ten. अब इसी वेरिएबल को हम लोग क्या करेंगे, सेट करेंगे और गेट करेंगे with the help of setter and getter functions. ठीक है, तब देखिएगा किस तरह से हम लोग फंक्शन को क्रिएट करते हैं अपनी solidity प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। तो जब भी हमें कोई पर्टिकुलर फंक्शन हमारी solidity प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्रिएट करना होता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो सबसे पहली चीज़ हमें ध्यान देनी होती है वो ये है कि हमें जब भी कोई फंक्शन क्रिएट करना होगा तो हमें पहले यूज़ करना होगा कीवर्ड फंक्शन। जी हाँ, पहले हमें लिखना होगा फंक्शन, उसके बाद हम लोग लिखेंगे उस फंक्शन का नेम। जैसे कि अगर हम लोग लेट से Getter फंक्शन बना रहे हैं तो Getter, अगर Setter फंक्शन बना रहे हैं तो Setter। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, Getter फंक्शन बनाते हैं और प्रिंट करते हैं जो भी इस एज में वैल्यू है। ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे Getter और उसके बाद हम लोग स्मॉल ब्रैकेट का यूज करेंगे। उसके बाद फिर हमें बताना होता है कि ये फंक्शन की विजिबिलिटी क्या रहेगी, पब्लिक रहेगा, प्राइवेट रहेगा, इंटरनल रहेगा, एक्सटर्नल रहेगा, इस तरह की चीज़ें हमें बतानी होती है। बट ये सब चीज़ें हम लोग आने वाले में पढ़ेंगे। अभी के लिए हम लोग इसकी विजिबिलिटी रख देते हैं पब्लिक। ठीक है, तो अब इसकी विजिबिलिटी हो गई पब्लिक। इसके बाद हमें बताना होता है, जैसे कि अभी ये क्योंकि Getter फंक्शन है, तो Getter फंक्शन का मतलब क्या है कि हम लोग इसकी वैल्यू एक तरह से प्रिंट करेंगे इससे, राइट, इस Getter फंक्शन के थ्रू गेट करेंगे एज की वैल्यू। मतलब कि हमारे इस स्टेट वेरिएबल में कोई भी चेंज हम नहीं करने वाले हैं। तो क्योंकि हम इस स्टेट वेरिएबल में कोई भी चेंज नहीं करने वाले हैं, तो हमें क्या बताना होता है कि हमारा फंक्शन प्योर है या फिर व्यू है। मतलब हम लोग यहाँ पे या तो प्योर लिख सकते हैं या फिर व्यू लिख सकते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है हम लोग उसे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। बट यहाँ पे क्योंकि हम लोग स्टेट वेरिएबल को अपने मॉडिफाई नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा स्टेट वेरिएबल, अगर आपने स्टेट वेरिएबल वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे देख लीजिए। तो हम लोग क्योंकि यहाँ पे अपने स्टेट वेरिएबल को मॉडिफाई नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इसकी वैल्यू एक तरह से हम लोग गेट करेंगे, तो इसलिए हम यहाँ पे बताएंगे कि ये व्यू यूज करने वाले हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग बताएंगे कि क्या डेटा टाइप हम लोग इससे गेट करने वाले हैं। डेटा टाइप गेट करने वाले का मतलब है क्योंकि एज एक तरह से कौन से टाइप का है, UINT टाइप का, राइट। अभी डेटा टाइप उन्होंने नहीं पढ़ा है, वो हम लोग आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे। मगर यहाँ से आपको पता चला है कि ये अनसाइंड इंटीजर टाइप का हमारा डेटा टाइप है, राइट। तो हमें बताना पड़ता है यहाँ पे रिटर्न्स, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है returns, not return, it is returns, और फिर ब्रैकेट के अंदर जो भी उसका डेटा टाइप है जो हम रिटर्न कराने वाले हैं, हम लिखना होगा UINT। अगर डेटा टाइप UINT ना होकर स्ट्रिंग होता तो हम क्या लिखते हैं, स्ट्रिंग मेमोरी। अगर यहाँ पे क्योंकि अगर अभी हम लोग UINT use करने वाले हैं, हम लोग एज क्योंकि हमारी UINT variable है, तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे UINT।
उसके बाद सिंपली हमें लिखना होगा कर्ली ब्रेसेस, और कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम लोग क्या करा रहे हैं, रिटर्न करा रहे हैं वैल्यू को, और यहाँ पर हम लोग लिख देंगे एज। तो ठीक, बस इतना करके आपने क्या किया, अपना एक Getter Function बना लिया और हमारा एक Getter Function बन गया। अब ध्यान देने वाली चीज़ है जो मैंने बताई थी, ये फंक्शन Getter पब्लिक, पब्लिक का मतलब मैं बता देता हूँ। पब्लिक का मतलब ये है कि ये फंक्शन अब क्या हो सकता है, कोई आउटसाइड द कॉन्ट्रैक्ट भी यूज कर सकता है, इंटरनली भी यूज कर सकता है, मतलब ये पब्लिकली एक तरह से समझ सकते हैं अवेलेबल है, ठीक है। तो इसे एक्सटर्नल कॉन्ट्रैक्ट्स भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। व्यू का मैंने बता ही दिया, क्योंकि यहाँ पे हम लोग कोई भी अगर ध्यान से देखेंगे तो कोई भी चेंज नहीं ला रहे हैं अपने लाइक अपने स्टेट वेरिएबल में, सिंपली क्या कर रहे हैं उसको गेट कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे हमने व्यू
का यूज़ किया है।
और रिटर्न्स यू आई एन टी का मतलब ये है कि हम लोग का डेटा टाइप क्या है, तो एज का डेटा टाइप क्या है, यू आई एन टी है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यू आई एन टी रिटर्न्स किया हुआ है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। तो आइए एक बार इसको कंपाइल करते हैं और डिप्लॉय करके देखते हैं कि हमारा ये फंक्शन सही है कि नहीं है। तो मैंने यहाँ पे इसे किया कंपाइल, हो गया हमारे ये कंपाइल। अब हम लोग जाएंगे और इसको डिप्लॉय करते हैं और यहाँ पे आएंगे तो ये देखिए हमारे यहाँ पे एक Getter Function आ गया है। अगर मैं इसे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे हमारी वैल्यू 10 शो हो रही है, मतलब कि हमारा पब्लिक, मतलब हमारा ये जो फंक्शन है ये वर्क कर रहा है, राइट। ठीक उसी तरह से अभी हम लेट से चाहते हैं अपना एक Setter Function बनाना, तो हम लोग क्या करेंगे सिंपली फिर से, क्योंकि वो भी एक फंक्शन ही है, तो हम लोग लिखेंगे फंक्शन कीवर्ड, फिर अपने फंक्शन का नाम, लेट से मैंने इसका नाम लिखा Setter। अब ये पब्लिक है क्या है ये बताना होता है, तो पब्लिक है तो ये बता दीजिए। और क्योंकि अब इस बार हम लोग क्या करेंगे, Setter Function में हम लोग एज की वैल्यू को चेंज करने जा रहे हैं, ठीक है। तो क्योंकि हम लोग एज की वैल्यू को चेंज करने जा रहे हैं तो इसलिए हम लोग यहाँ पे व्यू या फिर प्योर का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोग अब स्टेट वेरिएबल, क्योंकि हम क्या करने जा रहे हैं, मॉडिफाई करने जा रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे सिंपली। और क्योंकि हम यहाँ से कुछ रिटर्न भी नहीं करा रहे तो हम लोग रिटर्न्स का डेटा टाइप भी नहीं लिखेंगे। डायरेक्टली हम लोग अब यहाँ पे आएंगे और जो भी चीज़ हमें इसमें सेट करनी है वो लिख देंगे। लेट्स से अगर मैं यहाँ पे इंक्रीमेंट करना चाहता हूँ एज की वैल्यू, तो मैं क्या कर दूंगा, सिंपली यहाँ पे इस तरह से लिख दूंगा। अब इससे क्या होगी, हमारी वैल्यू जो होगी इंक्रीमेंट हो जाएगी एज की, ठीक है। तो आइए इसको एक बार कंपाइल करके देख लेते हैं। यहाँ से मैंने किया कंपाइल, इसको मैं करता हूँ डिप्लॉय और ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट आ गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे मैं इसको थोड़ा इंक्रीज कर देता हूँ, तो यहाँ पे हमारा Setter और Getter Function आ गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली पहले Getter की वजह से वैल्यू से देख लेते हैं क्या वैल्यू है, तो 10 है। और Setter से हम लोग जैसे ही Setter कॉल करेंगे और फिर Getter कॉल करेंगे तो आप देखेंगे वैल्यू क्या हो गई, 11 होगी। फिर Setter कॉल किया, फिर Getter कॉल किया तो वैल्यू 12 हो गई। तो 12 क्यों होगी, क्योंकि दो बार Setter कॉल हुआ जिसकी वजह से हमारी जो स्टेट वेरिएबल था वो क्या हुआ, मॉडिफाई हुआ, उसमें इंक्रीमेंट हुई वैल्यू, इसी वजह से हमें क्या दिख रही है यहाँ पे वैल्यू इंक्रीज होती हुई दिख रही है। ओके, तो अब अच्छा ये तो चीज़ होगी सिंपली, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने देखे जो फंक्शंस एग्जांपल थे इसमें हमने कोई भी यहाँ पे आर्ग्यूमेंट पास नहीं किया, राइट। क्या हम यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट पास करना चाहें तो क्या कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हम अपने Setter Function में लेट से कोई आर्ग्यूमेंट पास करना चाहते हैं, लेट से आर्ग्यूमेंट है U I N T, let say new age, ठीक है। तो हम लोग कुछ इस तरह से कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एज की में हम लोग क्या कर देंगे, एक तरह से हम लोग न्यू एज ट्रांसफर करना चाहते हैं, कुछ इस तरह से हम लोग करना चाहते हैं। तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। अब हम लोग सिंपली आएंगे यहाँ पे, फिर से इसे कंपाइल करेंगे और यहाँ पे आके इसको डिप्लॉय कर देंगे।
ये हमने किया डिप्लॉय। अब देखते हैं कैसे होता है। तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास सेटर भी आ गया, हमारे पास Getter भी आ गया, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो ध्यान देने वाली है, हमारे पास आर्ग्यूमेंट पास करने के लिए हमारे रिमिक्स आईडी ने हमें प्रोवाइड कर दिया ये स्पेस। तो हम लोग जो भी आर्ग्यूमेंट यहाँ पे पास करेंगे वो हमारी एज में जाके सेट हो जाएगा। तो आपको मैं थोड़ा सा इंक्रीज करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए यही चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं जो भी वैल्यू पास करूँगा वो हमारे किसमें सेट हो जाएगी, हमारे एज में सेट हो जाएगी, क्योंकि वो हमारी न्यू एज में जाएगी। तो देखिए लिख के भी आ रहा है U I N D two fifty six new age, ये उसमें सेट होगी और फिर वो एज में जाएगी और उसके थ्रू हम लोग गेट करेंगे तो हमें एज में उसकी वैल्यू का असर दिखेगा। अभी मैं इसको करके दिखाता हूँ तो ज़्यादा समझ में आएगा। लेट्स से मैं न्यू एज में चाहता हूँ कि वैल्यू हो ट्वेंटी, ठीक है। तो अभी हम लोग सेट नहीं करते, पहले Getter से देख लेते हैं क्या वैल्यू है। अभी टेन है, राइट। मैं इसको सेट कर देता हूँ। अब मैं इसको गेट करूँगा तो आप देखिए वैल्यू क्या हो गई, ट्वेंटी हो गई। मतलब हमारी एज की वैल्यू चेंज हो गई जैसे ही हमने यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट पास किया, राइट। लेट्स से मैं कोई और आर्ग्यूमेंट पास करना चाहता हूँ, लेट्स से मैं चाहता हूँ फिफ्टी, तो यहाँ पे मैं करूँगा सेटर और फिर मैं गेट करूँगा तो देखिए यहाँ पे वैल्यू हो गई फिफ्टी। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आर्ग्यूमेंट भी पास कर सकते हैं अपने फंक्शन में। ओके, तो हम लोगों ने दो तीन चीज़ें काम लगा, काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट देख ली, राइट। अब हम लोग एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि आप जब भी कोई पब्लिक स्टेट वेरिएबल क्रिएट करते हो, राइट, कोई पब्लिक स्टेट वेरिएबल क्रिएट करते हो तो आपको उस वेरिएबल के लिए कोई भी Getter Function बनाने की जरूरत नहीं होती। मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर अभी तो ये हमारे देखिए यहाँ पे ये जो स्टेट वेरिएबल है ये क्या है, ये पब्लिक नहीं है, राइट। अगर मैं इसको पब्लिक बना देता हूँ, ठीक है, मैंने इसको पब्लिक बना दिया, तो अब मुझे इस Getter Function की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब हमारी रिमिक्स आईडी में ऑटोमेटिकली क्या होगा, उसके लिए अपने आप एक Getter Function क्रिएट हो जाएगा। अब मैं अगर इसको यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ, लेट से मैं इसको हटा भी देता हूँ, मैं इसको सेव करता हूँ, मतलब ये कंपाइल करता हूँ एक तरह से, यहाँ से मैंने कंपाइल किया। अब मैं इसको यहाँ पर डिप्लॉय करूँगा, यहाँ से मैंने इसको डिप्लॉय किया और आप यहाँ पे अब देखिएगा, यहाँ पे देखिए उसके लिए ऑटोमेटिकली एज नाम का क्या हो गया, एक Getter Function ऑटोमेटिकली हमारी रिमिक्स आईडी ने क्रिएट कर दिया। अब यहाँ पे मैं एज पे क्लिक करूंगा तो आप वैल्यू देखिए यहाँ पे टेन आ रही है, इसको थोड़ा इंक्रीज करता हूँ तो ये देखिए वैल्यू यहाँ पे टेन आ रही है। अब Setter Function में अगर मैं कोई वैल्यू डालता हूँ, लेट्स से हंड्रेड डालता हूँ और मैं इसको सेट करता हूँ और मैं एज पे जाऊंगा तो देखिए वैल्यू में चेंज हो गया। मतलब कि जब भी आप कोई स्टेट वेरिएबल पब्लिक बनाते हो तो उसके लिए आपको कोई Getter Function बनाने की जरूरत नहीं है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान देनी चाहिए। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है कि Getter Function में क्या होता है, देखिए Getter Function जो होता है हमारा, अगर मैं इसको वापस लेके आऊँ तो Getter Function में क्या होता है, हम अपने स्टेट वेरिएबल में चेंजेस ला रहे हैं, राइट, सॉरी Getter वेरिएबल कह रहा हूँ, Setter Function के थ्रू हम लोग अपने स्टेट वेरिएबल में क्या लाते हैं, चेंजेस लाते हैं। और क्योंकि Setter Function के थ्रू हम अपने स्टेट वेरिएबल में चेंजेस लाते हैं तो इसीलिए गैस की रिक्वायरमेंट होती है, आपको कॉस्ट कुछ अमाउंट ऑफ गैस पे करना पड़ता है, क्योंकि हमारी ब्लॉकचेन में एक तरह से क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। बट जब हम बात करते हैं Getter Function की, तो Getter Function में कोई भी हम लोग चेंज, कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर रहे अपने स्टेट वेरिएबल में, तो इसी वजह से हमारे ब्लॉकचेन में कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं हो रहा, तो इसीलिए हमें Getter के लिए कोई भी पे, मतलब कोई भी कॉस्ट गैस का नहीं पे करना पड़ता है। तो ये भी डिफरेंस होता है हमारे Getter और Setter में। Setter में हमें गैस पे करनी पड़ेगी, मगर Getter में हमें कोई गैस पे नहीं करनी पड़ेगी।
तो आई होप आपको समझ में आएगा कि किस तरह से हम लोग फंक्शन क्रिएट करते हैं, क्या यूज़ है पब्लिक का, क्या यूज़ है व्यू का। व्यू और प्योर पे मैं नेक्स्ट वीडियो आप देखेंगे व्यू और प्योर में क्या डिफरेंस है, किस तरह से रिटर्न्स यू वर्क करता है और किस तरह से हम लोग सेटर में आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं, विदाउट आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं और किस तरह से हमारा ये होल फंक्शन वर्क करता है। तो ले आइए तो इसको हम लोग समराइज कर लेते हैं अपनी पावर पॉइंट पे और देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको फ्यूचर में इसको याद रखने में आसानी हो। ओके, तो हम लोग आ गए अपने स्लाइड्स पे। तो आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो when you call a setter function it create a transaction that needs to be mined and cost gas because changes the blockchain, vice versa for getter function. मतलब वही चीज मैंने बताई कि Setter Function में आपको क्या करना पड़ता है, गैस का अमाउंट पे करना पड़ता है जो कि आपको Getter Function में नहीं पे करना पड़ता है। तो when you declare a public state variable a Getter function is automatically created. जी हाँ, जब भी कोई भी आप स्टेट वेरिएबल क्रिएट करोगे तो एक Getter Function उसके लिए ऑटोमेटिकली क्रिएट होता है। ये मैंने आपको करके भी दिखा दिया। और at the end by default जो वेरिएबल की विजिबिलिटी होती है, राइट, जो भी हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं बाय डिफॉल्ट अगर आप देखेंगे तो उसकी विजिबिलिटी क्या होती है, प्राइवेट होती है। तो उसको हमें क्या करना पड़ता है, पब्लिक बनाना पड़ता है। तो ये प्राइवेट पब्लिक क्या है ये तो हम लोग डेफिनेटली एक डेप्थ में वीडियो में आएगा, उसमें आप समझेंगे जाएंगे, बट ये एक पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए कि बाय डिफॉल्ट जो वेरिएबल की विजिबिलिटी होती है वो क्या होती है, प्राइवेट होती है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा मेरे चैनल को। मैं न्यू वीडियोस डेली अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल पे आप आने वाले टाइम में नए नए कोर्सेज भी देखेंगे। और अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ उसे कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।